आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी shahi tukda और ये jama masjid style. जैसे आप jama masjid में अक्सर shahi tukda खाते हैं, वैसे ही हम आज shahi tukda बनाएंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ करीब सिक्स ब्रेड्स लिए हैं और देख सकते हो मैंने यहाँ वाइट ब्रेड ली है और उन्हें बीच में से कट कर लिया है कॉर्नर्स को। ध्यान रखें, इसमें shahi tukda में वाइट ब्रेड का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए, मैं इसी तरीके से सारे कट कर लूँगी। अगर आप चाहो तो इसे कट नहीं भी कर सकते हो। तो देखिए, मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब मैं आके एक फ्राई पैन लूँगी और मैंने इसमें करीब दो कप घी ऐड कर लिया है। इसमें आप ऑयल भी ऐड कर सकते हो। और अब मैं इसमें अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई कर लूँगी। ब्रेड को हम लाइट ब्राउन तक फ्राई करेंगे क्योंकि ये क्रिस्पी होना चाहिए। तो इन्हें हर दो मिनट बाद चेंज करते रहेंगे इनकी साइड्स को। अभी ये सॉफ्ट है लेकिन थोड़ी देर बाद ही क्रिस्पी हो जाएंगी। और shahi tukda में क्रिस्पी ब्रेड का एक अलग ही मज़ा होता है। तो आप देख सकते हो ब्रेड कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और बहुत क्रिस्पी हो भी गए हैं। इसी तरीके से मैं सारे ब्रेड्स को तल लूँगी, फ्राई कर लूँगी। ये प्रोसेस बहुत ही आसान है और बहुत ही अच्छा। अब देखिए, यहाँ पे सारे ब्रेड्स तल गए हैं। हम सारे ब्रेड्स को एक प्लेट में कर लेंगे। अब आप देख सकते हो ब्रेड्स काफ़ी अच्छे तरीके से कुरकुरे हो चुके हैं। आगे प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी लिया है और अब इस दो ग्लास पानी से मैं चाशनी बनाऊंगी। तो मैं इसमें दो कप चीनी डाल रही हूँ। दो ग्लास पानी में दो कप चीनी। ध्यान रखें, थोड़ी चीनी ज़्यादा चाहिए क्योंकि ये जो ब्रेड्स हैं ये चाशनी में डिप होंगे। तो मैंने यहाँ दो कप चीनी डाल दी है और तीन हरी इलायची के बीज डाल दिए हैं मैंने। और यहाँ पे मैंने फूड कलर ऐड कर लिया है। ये मैंने ऑरेंज फूड कलर ऐड कर लिया है इसमें थोड़ा सा। इसे अच्छी तरीके से चला देंगे। फूड कलर ऐड करने से जो आपके ब्रेड्स हैं वो काफ़ी कलरफुल होंगे। आप ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहो तो इसे ऐड भी कर सकते हो या फिर अवॉइड भी कर सकते हो। तो देखिए, मेल्ट होने तक पकाएंगे जब तक चीनी मेल्ट नहीं हो जाती है। देखिए, चीनी मेल्ट भी हो रही है और ये थिक भी होने लगा है पहले से। जब तक ये बन रहा है जब तक हम अपनी रबड़ी तैयार कर लेते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे एक गिलास दूध लिया है और एक कप मैंने यहाँ मिल्क पाउडर लिया है, दूध का पाउडर। ये आसानी से अवेलेबल रहता है कहीं पर भी। तो मैंने एक पैन में मिल्क ऐड किया है।
और हाई फ्लेम पर इसे बॉयल आने तक पकाएंगे। इसे चलाते रहें, दूध जले ना। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन लिया है, अगर आप चाहो तो नॉर्मल पैन भी ले सकते हो, बट नॉन स्टिक पैन में कोई भी चीज़ आसानी से नहीं जलती है, या फिर ये मान लो कि जलती ही नहीं है, इसीलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है। इसे अच्छे से चलाते रहें। दूध में जब खौल आएगी तभी हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो देखिए मैं मिल्क पाउडर ऐड करूँगी। मिल्क पाउडर एक एक चम्मच करके इसमें ऐड करना है, नहीं तो ये सही से मिल नहीं पाएगा इसमें। नहीं तो आपके पास ऑप्शन है, अगर आपको चाहिए तो आप एक काम कर सकते हो, मिल्क पाउडर में थोड़ा सा पानी या दूध मिलाकर उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और फिर इसमें ऐड करें। उससे यहाँ पे ये जो बन गई हैं, इन्हें गांठें बनने की टेंशन नहीं होती है, उसमें बिल्कुल अच्छी तरीके से ये मेल्ट हो जाएगा और इसमें दूध में मिक्स हो जाएगा। अब देखिए हाई फ्लेम पर हमें सब काम करना है, अच्छी तरीके से करना है। और वहाँ हमारी चाशनी भी तैयार है। जब तक ये थिक होगा हमें थिक होने तक पकाना है। ये हाई फ्लेम पर चलाते रहें इसे, क्योंकि जो हम गुलाब जामुन जो हम ये बनाएंगे, सॉरी shahi tukda के ऊपर से जो रबड़ी डालते हैं वो रबड़ी बहुत ही टेस्टी लगती है और वही हमारे shahi tukda का जायका बदल देती है। तो ये jama masjid style है, क्योंकि मैंने jama masjid गई थी तो मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद आया था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उस रेसिपी को ट्राई करूं, आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो देख सकते हो काफ़ी थिक हो गया है, मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। और थोड़ी देर से ठंडा होने देंगे, हमें ज़्यादा थिक भी नहीं करना है, बिल्कुल ऐसे ही चाहिए। रखे रखे थोड़ा और थिक हो जाएगा ये। तो देखिए अब हम बताते हैं कि shahi tukda कैसे तैयार करना है। जितने भी ब्रेड के पीसेस हैं ये मैं चाशनी में डिप करूँगी, क्योंकि ये मीठे होना चाहिए। चाशनी में कलर है, चाशनी थोड़ी गुनगुनी होनी चाहिए। गुनगुनी की चाशनी में कोई भी चीज़ आप डिप कर सकते हैं। चाशनी में कलर है तो आपके ब्रेड भी देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, कलर हो गया है इनमें, ये भी रेड रेड लगने लगे हैं। ज़्यादा देर आपको इसमें नहीं रखना है, करीब एक मिनट ही रखना है, क्योंकि ब्रेड नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। और एक मिनट तक इसमें अच्छी तरीके से जो चीनी है वो मीठापन है वो अच्छी तरीके से फिल हो जाएगा। तो देखिए मैंने अब निकाल लिया है। इसी तरीके से मैं सारे ब्रेड्स को चाशनी में डिप करके निकाल लूँगी। तो देखिए ब्रेड मैंने निकाल ली है। इसमें थोड़ी सी चाशनी ऊपर से ऐड करेंगे।
ऐसा करने से ब्रेड में सच में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इसमें रबड़ी ऐड करेंगे। आप देख सकते हो रबड़ी की थिकनेस मैंने कितनी रखी है, आपको भी इतनी ही थिकनेस रखनी है। और खूब भर भर के इसमें रबड़ी ऐड करनी है। और यहाँ मैंने करीब वन टीस्पून इसमें देसी घी ऐड किया है। और मैं इसमें चेरी वगैरह ऐड करके और इसे सर्व करती हूँ। आप देख सकते हो ये कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, किसी बेहतरीन मिठाई से कम नहीं। So thank you so much.